मैं हूँ राहुल शर्मा। तो जो आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ कंप्यूटर, ठीक है। तो लास्ट वीडियो के लास्ट वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो के लास्ट में आपको मैं, ठीक है, मतलब सिंपल सा वे बताऊंगा जिससे आप थोड़े टाइम पे ज़्यादा मार्क्स गेन कर सकते हो, ठीक है। टाइम वेस्ट ना करें, ठीक है, टाइम बहुत कीमती है। तो बात करते हैं कंप्यूटर के ऊपर। तो कंप्यूटर है क्या दरअसल? कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन होती है जो स्टोर करती है और प्रोसेस करती है डाटा को, ठीक है। और इनपुट देते हैं, आउटपुट देते हैं, प्रोसेसिंग होती है, ये सब चलता है इसके अंदर। हमें इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कंप्यूटर, क्योंकि इसके ऊपर कभी क्वेश्चन नहीं आएगा। हमें पढ़ना है फंक्शंस ऑफ कंप्यूटर, जो कि हमारा फर्स्ट टॉपिक रहेगा, ठीक है। तो कंप्यूटर के क्या-क्या फंक्शन है? सबसे पहले ये डाटा एज अ इनपुट लेता है, उसके बाद स्टोर करता है डाटा को, इंस्ट्रक्शन वगैरह को मेमोरीज वगैरह के तौर पे अपने अंदर स्टोर करता है जो रिक्वायर्ड होती है। उसके बाद जनरेट करता है आउटपुट, और सारे के सारे ऊपर वाले जितने भी पार्ट हैं उनको कंट्रोल करने में, चारों स्टेप को कंट्रोल करने का इसका काम है, ठीक है। तो चलते हैं आगे। इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ, इसके फंक्शन की बात करूँ तो कंप्यूटर का काम क्या है? डाटा इनपुट में लेना, उसे स्टोर करना, प्रोसेस करना और आउटपुट देना in the form of information, ठीक है। तो अब बात करते हैं आगे, तो कंप्यूटर के कंपोनेंट क्या क्या हैं। The main component of computer are, पहला है हार्डवेयर, दूसरा है सॉफ्टवेयर, ठीक है। ये दोनों जस्ट अगर एग्जांपल के तौर पे कहूँ, एक बॉडी है और दूसरा उसकी सोल। बिना हार्डवेयर के सॉफ्टवेयर कुछ नहीं और सॉफ्टवेयर बिना हार्डवेयर के कुछ नहीं है, ठीक है। दोनों इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हार्डवेयर क्या होता है। हार्डवेयर एक ऐसी चीज़ आई जिसे हम टच कर सकते हैं, ठीक है। मशीन जैसे मॉनिटर हो गया, सीपीयू हो गया, ठीक है, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, जिन्हें हम टच कर सकें, ठीक है, उन्हें हम हार्डवेयर कहते हैं और ये कंप्यूटर में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे दिए हैं यहाँ पर सारे के सारे, जैसे mouse, monitor, keyboard, computer, data storage, hard disk, ठीक है, सिस्टम यूनिट, उसके बाद आता है मदरबोर्ड वगैरह, साउंड सिस्टम वगैरह। ये सारे के सारे जितने भी हैं आपके पास, ये सारे के सारे क्या हैं? हार्डवेयर हैं। क्या है? हार्डवेयर हैं। तो हम क्या करते हैं कि पहले हार्डवेयर कंप्लीट कर लेते हैं, फिर सॉफ्टवेयर पढ़ते हैं। I think hardware तो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं बाकी की बात, ठीक है। ये सारे के सारे डायग्रामेटिकली बता देता हूँ कि सारे क्या हैं आपके पास, हार्डवेयर है, ठीक है। सारी एग्जांपल दी हैं हार्डवेयर की, ठीक है। अब हार्डवेयर में पहली डिवाइस जो आती है, जो पहली टर्म आती है हमारे पास उसकी टाइप, वो है इनपुट डिवाइसेस। इनपुट मीन किसी के अंदर डाटा को ट्रांसफ़र करना, ठीक है। ऐसी डिवाइस, कोई भी डिवाइस जो डाटा को अंदर स्टोर करने में उसे मदद करे, उसे हम इनपुट डिवाइसेस कहेंगे, ठीक है। जैसे कि हमारे पास आता है कीबोर्ड, क्या आता है हमारे पास, कीबोर्ड आ गया, ठीक है, माउस आ गया, keyboard, mouse, numerical keypad, pointing device, mouse आ जाता है, रिमोट आ गया, जॉयस्टिक आ गया, touch screen, scanner, graphic tablet, ये ऑनलाइन टीचिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उसके बाद बात करें तो माइक्रोफोन आ गया, ठीक है, माइक्रोफोन आ गया, डिजिटल कैमरा आ गया, वेबकैम आ गया और लाइट पेन्स वगैरह आ गया, ठीक है। बहुत सारी ऐसी और भी डिवाइसेस हैं जो आप यूज़ कर सकते हो या करते हो एज अ इनपुट, ठीक है। डाटा को इनपुट करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट हमारा जो सबसे इम्पोर्टेंट टर्म है वह है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। Central processing unit mean CPU, abbreviation भी साथ में याद करें, एग्जाम में आती हैं। तो सीपीयू को हम एक किस्म का ब्रेन मान के चलते हैं। किसका? कंप्यूटर का ब्रेन मान के चलते हैं, क्योंकि सारा काम सीपीयू करता है, विदाउट सीपीयू तो कुछ नहीं है, ठीक है। सारे फंक्शन जितने भी होंगे, सारे प्रोसेस यही करता है, ठीक है। पावर भी यही कंप्यूट करता है और इम्पोर्टेंट जितने भी एलिमेंट वगैरह होते हैं वो भी अटैच इसी के थ्रू होते हैं कंप्यूटर पे, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट इसकी टाइप्स की। सीपीयू की अंदर के मैन जो comprise man three three types आती है उसकी बात करेंगे। सबसे पहली टाइप आती है ए एल यू, अर्थमेटिक, क्या थी? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है। अर्थमेटिक तो मैथ से मिलता जुलता है, it mean कि ऐसा ऑपरेशन जिससे हम मैथ का कोई भी काम कर सकें। जैसे कि मैथ में हम करते हैं एडिशन, ठीक है, हम मैथ में एडिशन करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं, मल्टीप्लिकेशन करते हैं, डिवीजन, ये सारे के सारे, ठीक है, नंबर्स वाले ऑपरेशन और लेटर वाले ऑपरेशन कौन करवाएगा हमारे पास, क्या है उसके लिए A L U mean arithmetic logic unit आ गया। नेक्स्ट है C U, C U mean control unit आपका, ठीक है। सी यू मतलब हमारे पास कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट, ठीक है, एक तो कंट्रोल, दूसरा मिलजुल के काम करने वाला कोऑर्डिनेट कंपोनेंट, ये है हमारा। सबसे पहला इसका पार्ट है कि ये क्या करता है, रीड करता है कोड वगैरह को नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन के लिए, ठीक है। इंक्रीमेंट करता है प्रोग्राम को, काउंट, प्रोग्राम काउंटर को, so it point, point to the next instruction, मतलब कि ये उसे क्या कर पाएगा, इंक्रीमेंट कर पाएगा, उसमें एडिशनल चीज़ें लाएगा ताकि आप नेक्स्ट प्रोग्राम भी जल्दी से जल्दी सर्च कर सकें, आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। नेक्स्ट था इसका पार्ट, ये रीड करता है जो डाटा इंस्ट्रक्शन वगैरह दी जाती हैं उसे रीड करता है, स्टोर करता है अपनी मेमोरी में, ठीक है। उसके बाद मेमोरी में स्टोर करने के बाद क्या करेगा, प्रोवाइड करेगा necessary data for A L U R register, मतलब ए एल यू के लिए डाटा वगैरह को क्या करेगा, प्रोवाइड करेगा। जैसे एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन कुछ भी करना चाहो तो उसके लिए आपको डाटा प्रोवाइड करेगा, ठीक है, और हेल्प करेगा। अब बात करते हैं आगे, ठीक है, तो आपका फिफ्थ पॉइंट है इसका, If the instruction require an ALU or specialized hardware to complete, instruct the hardware to perform the request operation.
अगर बाय the way हम कोई भी इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं तो हमें उसे रिक्वेस्ट देनी पड़ती है और तब जाके रिक्वेस्टिंग के ऊपर, प्रोसेसिंग के ऊपर ये काम करेगा। अब अभी ऊपर आपने पढ़ा एक register A L U R register लिखा था। रजिस्टर क्या होता है? ये स्टोर करता है डाटा, ठीक है, executed next very fast store area, ठीक है, मतलब कि ये स्टोर करता है उन जगहों पे डाटा, मतलब बहुत जल्दी उस एरिया में स्टोर करेगा डाटा, जल्दी स्टोर करने के लिए मदद करेगा। सिंपल इतना ही याद रखें। अब हमारे पास आता है मेमोरीज, ठीक है, अभी पढ़ा ना मेमोरीज की बात, ठीक है, कि डाटा स्टोर किया जाता है in the form of memory. Memories हमारे पास दो तरह की है, ठीक है, एक होती है रैम, दूसरा होती है रोम, एक परमानेंट एक टेम्परेरी, ठीक है। रैम होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी, मतलब आप रैंडमली किसी भी जगह पे जाके एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। ये परमानेंट मेमोरी नहीं होती है, टेम्परेरी बेसिस, बेसिस के ऊपर होती है, ये टेम्परेरी बेसिस के ऊपर होती है। अब बात करते हैं रोम की, तो रोम जो होती है ये इसे आप कहते हो रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। It mean सिर्फ आप इसको रीड कर सकते हो, चेंज नहीं कर सकते। चेंज करने के लिए बहुत लंबा प्रोसेस है, मतलब आप सिर्फ इसको रीड कर सकते हो, इसके ऊपर राइट नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते। इसका मतलब ये परमानेंट मेमोरी आई, ठीक है। I hope ये भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, नेक्स्ट बेसिक पे। आगे आया आपके पास सेकेंडरी मेमोरी, ठीक है। सेकेंडरी से ही पता चलता है कि दूसरी मेमोरी क्या क्या तरह की दूसरी मेमोरी इसके अंदर हम यूज़ करते हैं। पहला आया हार्ड डिस्क, दूसरा आया ऑप्टिकल डिस्क, ठीक है। पहले हम यूज़ करते थे, आपने देखा होगा बचपन में कंप्यूटर के साथ में एक अलग से फ्लॉपी दी होती थी, फ्लॉपी डिस्क, हम उसे सेकेंडरी मेमोरी मान के चलते थे, ठीक है। फ्लॉपी जो है आज उसको रिप्लेस कर चुका है, फ्लॉपी डिस्क को रिप्लेस किया किसने, हार्ड डिस्क ने, ठीक है। ये हार्ड डिस्क ने उसको बिल्कुल रिप्लेस कर दिया आज के टाइम पे, ठीक है। It is a hard disk is a part of unit often called as disk drive कहते हो, हार्ड डिस्क कहते हो, ठीक है, और हार्ड डिस्क ड्राइव कहते हो। इसका काम है डाटा को स्टोर करना, ठीक है, सेकेंडरी मेमोरी के तौर पे डाटा को क्या करना, स्टोर करना कंप्यूटर के अंदर, ठीक है। अब बात करता हूँ ऑप्टिकल डिवाइसेस। ऑप्टिकल डिवाइसेस हमारे पास इसमें एन ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव आती है। ऑप्टिकल डिस्क में हमारे पास क्या आती हैं, मीन कि कभी भी हम इसमें मतलब यूज़ कर सकते हैं और मतलब बाहर निकाल के रख सकते हैं, ठीक है। तो आजकल उसकी जगह मेमोरी कार्ड वगैरह आ, आ रखे हैं, ठीक है, वो भी इसी में आते हैं। मगर पहले हमारे पास क्या होता था, ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव होती थी, डिस्क ड्राइव सीडीज़ वगैरह हम यूज़ नहीं करते थे, उन्हें कहते हो, ठीक है। उसमें हमारे पास सीडी आती थी, कंपैक्ट डिस्क आती थी। उसके बाद देखो पहले सबसे पहले सीडीज़ आई, सीडी के अंदर रिवोल्यूशन आई, चेंज आया और क्या आया, डीवीडी आया। डीवीडी चेंज हुआ तो उसके बाद ब्लू रे। सीडी के अंदर इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं थी, इतनी अच्छा डाटा स्टोर नहीं होता था, ख़राब हो जाती थी। उससे बेहतर बनाया गया और डीवीडी बनाया गया, ठीक है। और डीवीडी जो था उससे बेहतर ब्लू रे बनाया गया। इनकी अपने अपनी डाटा कैपेसिटी है, ठीक है। अभी मैं उनकी डाटा कैपेसिटी बताता हूँ, ठीक है।
तो बात करें अगर हम ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव में, सबसे पहले हम बात करते हैं सीडी की। सीडी कम से कम 700 मेगाबाइट, 700 एमबी तक स्टोर कर पाती थी, ना के बराबर। आज तो हम हज़ारों जीबी डाटा यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो मतलब कि ये तो बिल्कुल ना के बराबर था, पहले ये भी बहुत ज़्यादा था, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड, सेकंड की बात करेंगे, हमारे पास सेकंड था डीवीडी, और डीवीडी एक डीवीडी जहाँ ये 700 एमबी एक जीबी से कम कर रही है, वहाँ डीवीडी 8.4 जीबी डाटा स्टोर करती है। ज़्यादा हुआ कि नहीं, मतलब एक मूवी, एक डिस्क में तब 8-9 मूवियाँ आ जाती थी, ठीक है। तो लोगों ने ज़्यादा प्रेफर किया इसे। उसके बाद बात करते हैं हम किसकी, ब्लू रे की, ठीक है। अब ब्लू रे डिस्क जो थी, कौन सी ब्लू रे डिस्क जो थी, ये 50 जीबी तक डाटा, एक रिवोल्यूशन आ गई, ठीक है। 50 जीबी तक डाटा इसने स्टोर करना शुरू कर लिया, ठीक है। तो ये आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। अब चलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे, ठीक है। अब बात करते हैं फ्लैश डिस्क, इसे फ्लॉपी भी कह सकते हो। ये पूरा का पूरा क्या चुका है, मतलब ख़त्म हो चुका है। फ्लैश डिस्क मतलब अब ख़त्म ही हो चुका है। इसको रिप्लेस किया था, किसने रिप्लेस किया था, अभी बताया था पीछे, हार्ड डिस्क ने रिप्लेस कर दिया, ठीक है। तो ये पहले हम यूज़ करते थे एज ए सेकेंडरी मेमोरी के तौर पे, ठीक है। अब बात करते हैं रैम और रोम। तो रैम का काम है भाई स्टोर करना, ठीक है, मेमोरी को स्टोर करना, ठीक है। इसे मेमोरी कह सकते हो, रैंडम एक्सेस मेमोरी। और ये अभी पता पड़ा था पीछे कि ये टेम्परेरी होती है। अब बात करते हैं, जैसे हमारी मेमोरी कार्ड ही लगा लो, ठीक है, हम मेमोरी उसमें यूज़ करेंगे और जब मर्जी आती है डाटा डिलीट कर लेते हैं, ठीक है। अब जो फ़ोन के अंदर के सॉफ्टवेयर वगैरह होते हैं जो परमानेंटली उसी के होते हैं, उन्हें हम ना डिलीट कर सकते हैं ना उन्हें हम इंस्टॉल कर सकते हैं, उन्हें हम रोम कहेंगे, परमानेंट मेमोरी वगैरह आ जाता है। और जो रैम आई मतलब एक्सटर्नल मेमोरी, और उसी में हम एक्सटर्नल स्पेस सेकेंडरी मेमोरी भी यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हार्ड डिस्क, ठीक है। हार्ड डिस्क क्या होती है, ये डाटा स्टोर करती है, ठीक है, स्टोरेज का काम करती है, ये मेमोरी का काम, ये स्टोरेज का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, ठीक है, दोनों में डिफरेंस क्या है, सेकंड वाला, सेकंड डिफरेंस है स्मॉल अमाउंट, ये मच लार्जर, मतलब ये कम मेमोरी रखती है और ये बहुत ज़्यादा, ये कम से कम 500 से 6 जीबी तक कर सकती है स्टोर, ये कितना 80 जीबी से लेकर 1000 जीबी तक, ठीक है, रिवोल्यूशन है। फिर ये टेम्परेरी होती है, ये पीछे बता चुका हूँ, ये परमानेंट होती है, ठीक है। ये little like your real desktop, ठीक है, have only your current work on it, मतलब कि करंट वर्क काम कर सकते हो। मतलब अभी जैसे हम पेज वगैरह लिख रहे हो, ठीक है, कोई पेज वगैरह डब्ल्यू पी एस वगैरह पे लिख रहे हो, डब्ल्यू एस में लिख रहे हो, तो वो आया रैम, ठीक है। उसके बाद हार्ड डिस्क मतलब परमानेंटली होगा, ये चेंज नहीं होता, ठीक है, याद रखें। उसके बाद बात करते हैं content disappear when you turn off, मतलब होता है ना कभी कभी लिखते लिखते अगर आप डाटा सेव ना करो, ठीक है, मैं यूज़ कर रहा हूँ तो अचानक से लिखते लिखते वो सारा का सारा कंटेंट गायब हो जाएगा अगर कंप्यूटर एकदम से बंद हो चुका, ठीक है, मगर ये डिसअपियर नहीं होता, ठीक है। इसके अंदर चिप्स वगैरह आती हैं माइक्रो प्रोसेसर के तौर पे, वही मेमोरी कार्ड वगैरह, इसके अंदर प्लेटर्स आते हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं इसके आगे, कह रहा है when you want to use a program a temporary copies but into RAM and that the copy you use, ठीक है। अगर आप रैम में कोई प्रोग्राम यूज़ करें तो टेम्परेरी होगी, तो इसमें परमानेंट यूज़ होगा, ठीक है। अब बात करते हैं आउटपुट डिवाइसेस की। आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है, मतलब आउटपुट इनपुट का बिल्कुल अपोजिट होगा, आउटपुट बिल्कुल अपोजिट है, ठीक है, नाम से ही अपोजिट होगा। इसमें मतलब कि जो डाटा अंदर स्टोर किया होगा इंफॉर्मेशन की फॉर्म में हम उसे बाहर निकाल सकते हैं और उसके लिए भी हम बहुत सारी अप्लायंस का यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे पास प्रिंटर हो गया, ठीक है, सी आर टी मॉनिटर हो गया, टी एफ टी मॉनिटर हो गया, लेज़र प्रिंटर हो गया। ये सारे के सारे जो हैं वो क्या है, ये सारे के सारे जो आपके पास दिए हुए हैं, ये सारे के सारे क्या है आपके पास आउटपुट डिवाइसेस हैं, ठीक है, पेजर, प्लॉटर, ठीक है। उसके बाद क्या आ गया आपके पास मल्टीमीडिया प्रोडक्ट प्रोजेक्टर वगैरह जो आज आप स्मार्ट क्लासेस के लिए यूज़ करते हो, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है, आगे आपके पास आता है सॉफ्टवेयर, ठीक है। हार्डवेयर हमारा कंप्लीट हो चुका है। सॉफ्टवेयर जो है, सॉफ्टवेयर दरअसल है क्या, ये सोल का काम करता है। मैंने कहा था अभी हार्ड ड्राई हार्डवेयर जो होता है इसे हम टच कर सकते हैं, it mean ये इसका अपोजिट होगा, इसको हम टच नहीं कर सकते, ठीक है। मीन की जो अप्लायंस वगैरह या एप्लीकेशन वगैरह हम यूज़ करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, सॉफ्टवेयर कहते हैं। जैसे हमारा एक फ़ोन है, फ़ोन तब तक बेकार है जब तक उसके अंदर सॉफ्टवेयर नहीं होगा। कभी-कभी हमारे सॉफ्टवेयर फ़ोन के उड़ जाते हैं, हमें फ़ोन बेकार हो जाता है जब तक हम नया सॉफ्टवेयर नहीं डालें, इसलिए सॉफ्टवेयर, ठीक है, क्लियर हुआ हो गया होगा। सॉफ्टवेयर होता है क्या, मतलब सॉफ्टवेयर एक सोल का काम करता है, ठीक है, एक मतलब पूरा मैनेज करने का काम करता है। बिना सॉफ्टवेयर के हार्डवेयर बेकार है, ठीक है। सॉफ्टवेयर हमारे पास दो तरह के हैं, ठीक है। एक आता है सॉफ्टवेयर कौन सा, सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा है अप्लाइन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम से मतलब कि जो जैसे फ़ोन है या कंप्यूटर है <clears throat> तो दोनों के अंदर एक सिस्टम, सिस्टम बना हुआ रहता है, मतलब जैसे कि एप्लीकेशन वगैरह पहले से इंस्टॉल रहती है, पूरे का पूरा उसका मैनेजिंग सिस्टम जो होता है, ऐसा सॉफ्टवेयर जो फ़ोन के अपने अंदर वाले सिस्टम को मैनेज करके चलाए उसे सिस्टम सॉफ्टवेयर कहेंगे। मतलब जो कंपनी ने आपको दिए हुए हैं, ठीक है, फ़ोन के साथ में दिए हुए हैं, लगातार फ़ोन के साथ में चल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अब दूसरा आता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हम खुद इंस्टॉल करते हैं फ़ोन पे, जैसे हम कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करें, ठीक है, किसी भी अनअकैडमी या किसी और मतलब एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे आप क्या बोलोगे, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। I hope ये भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पर ही कुछ डिफरेंसेस वगैरह दिए, difference between the system software and application software. मैंने कहा आप ये कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होते हैं, कंप्यूटर के साथ में ही आएंगे, ठीक है, और ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जो हम खुद इंस्टॉल करते हैं अपनी हेल्प के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं बाकी की, ठीक है। हमारे पास बाकी इसकी एग्जांपल देखें तो माइक्रोसॉफ्ट विंडो हो गया, लिनक्स हो गया, मैक डोस वगैरह हो गया, ओपेरा मिनी वगैरह, वेब ब्राउज़र, माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है, एम एस वर्ड वगैरह, ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं इसकी, ठीक है। किसकी एग्जाम्पल है हमारे पास, ये एग्जाम्पल है जी किसकी, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की, ठीक है। तो उसके बाद बात करते हैं interaction. Generally user do not interact with system software. देखो हमें कभी भी देखो कंप्यूटर खाली रखा होगा ना तो आप उसको यूज़ करोगे तो आपको बोरिंग सा लगेगा। तो हर एक इंसान इंटरेक्ट नहीं होता, सिंपल सी बात है कि हर एक इंसान इंटरेक्ट नहीं होता किसके ऊपर, इन सॉफ्टवेयर वगैरह के ऊपर इंटरेक्ट नहीं होता, सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। जब हम एप्लीकेशन वगैरह डालते हैं बीच में, जैसे कि इंटरेस्टिंग इंस्टाग्राम, कोई और एप्लीकेशन ब्राउज़र या गूगल डाल देंगे तो वो हमारे उसको इंटरेक्ट करेगा, मतलब जितने भी बंदे होंगे यूज़ करने वाले वो उस पर क्या होंगे, इंटरेक्ट होंगे, ज़्यादा इंटरेस्ट लेके उसको यूज़ करेंगे। डिपेंडेंसी की बात करते हैं, डिपेंडेंसी मतलब क्या डिपेंड, क्या डिपेंड करते हैं और नहीं करते हैं। System software can independently of the application software, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पे डिपेंड नहीं होते, ठीक है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर डिपेंड होता है, ये तो आपको पता है, ठीक है। अब कभी-कभी हम एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो हमें परमिशन देनी पड़ती है, हम डायरेक्ट नहीं कर पाते, अननोन सोर्स को एक्टिव करना पड़ता है फ़ोन पे जब एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं। ऐसे कंप्यूटर के अंदर एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए हमें सिस्टम सॉफ्टवेयर से उसको परमिशन देनी पड़ती है, तब जाके वो वहाँ पे होता है। मगर सिस्टम सॉफ्टवेयर इंडिपेंडेंट होता है, इसका मतलब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है, डिपेंडेंट होता है, ये भी याद रखें, ठीक है। I hope ये भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप यूनिट ऑफ मेजरमेंट की बात करें, ठीक है, ये तो आपको पता है, यूनिट मतलब पहचान, हम किस तरह से किस डाटा को मेजर करते हैं, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे, यूनिट ऑफ मेजरमेंट। तो इसमें हम किस तरह के यूनिट वगैरह लेते हैं, पहले स्टोरेज मेजरमेंट क्या है, ठीक है। The basic unit in a computer data storage is called, ठीक है। हम जो बेसिक यूनिट वगैरह कंप्यूटर डाटा के अंदर स्टोर करते हैं उसे बिट कहते हैं। बिट मीन बाइनरी डिजिट, ठीक है। बाइनरी डिजिट मैथ वालों ने पढ़े होंगे, स्टैटिस्टिक्स वालों ने। बाइनरी डिजिट दो होते हैं, वन और जीरो, ठीक है। मतलब हम जो भी डाटा कंप्यूटर को इनपुट में देंगे वो उसे बाइनरी में कॉपी करता है, बाइनरी में कॉपी करता है, ठीक है। ये किसमें कॉपी करता है, उसे बाइनरी डिजिट में कोड बनाकर उसे कॉपी कर लेगा। जैसे इस तरह का कोड होगा one zero zero one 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 zero zero zero, इस तरह के कोड बने होते हैं, ठीक है। तो इसे ट्रांसलेट कर सकते हो वापस आप, ठीक है, इसे बाइनरी कोड कहते हो, ठीक है। तो अब बात करते हैं आउटपुट में भी। देखो हम जब इनपुट में देंगे तो हमारे सामने वर्ड्स दिख रहे होते हैं। जब डाटा को हम सेव करते हैं तो कंप्यूटर के अंदर के सॉफ्टवेयर के अंदर जो डाटा स्टोर होता है वो इसी फॉर्म में होता है। जब हम बाहर लाते हैं तो कंप्यूटर के अंदर डिकोडर पाए जाते हैं, वो उस बाइनरी ऑपरेशन को डिकोड करेंगे और आपके सामने या आ, सिंपल मैसेज आएगा, मतलब ऐसे ही पूरा आएगा। ऐसे हम मैं टेक्स्ट कर रहा हूँ किसी को, तो मैं जो टेक्स्ट करूँगा, लिखूँगा, वो मेरा टेक्स्ट मेरे सामने दिख रहा होगा वर्ड्स में। जब मैं इसे कंप्यूटर के अंदर से सेंड करूँगा एज अ मैसेज या मेल कर रहा हूँ किसी को, तो मेल किसकी फॉर्म में जाएगा, बाइनरी की फॉर्म में जाता है और बाइनरी फॉर्म में ही जाएगा अगले बंदे के कंप्यूटर में या फ़ोन में। वहाँ से उसके अंदर जो आ, मतलब डिकोडर पाया जाएगा और डिकोडर से डिकोड करके उसको उसी फॉर्म में सिंपल ला के उसे सामने रखेगा। ये स्टोरेज मेजरमेंट में आपके पास आ गया बाइनरी नंबर के ऊपर थोड़ा सा।
अब बात करते हैं कि क्या-क्या यूनिट्स वगैरह हैं स्टोरेज के, ठीक है। तो बात करते हैं हम किलोबाइट्स की। किलोबाइट को केबी में करते हैं, मतलब मेंशन करते हैं, सिंबल्स का केबी है, ये 1024 बाइट्स है, ठीक है। मेगाबाइट, ये सारे 1024 बाइट, बाइट ही आते हैं, और गीगाबाइट आ गया, टेराबाइट, ठीक है। देखो किलोबाइट जो होते हैं 1024, 1024 बाइट्स होता है, मेगाबाइट 1024 किलोबाइट्स होगा, गीगाबाइट 1024 मेगाबाइट्स होगा, और टेराबाइट जो होता है 1024 गीगाबाइट्स होगा। मतलब कि सबसे छोटा जो है किलोबाइट है और सबसे बड़ा जो है वो टेराबाइट है, ठीक है। ये भी अच्छे से याद कर लें। ये यूनिट्स आ गए आपके पास। वन बिट, ठीक है, हाँ, साइज़ की बात करते हैं, वन बी वन बिट वगैरह, वन बाइट, ठीक है, 90 बाइट्स वगैरह, ये सारे के सारे इनके बारे में देख लें, इनके ट्रांजैक्शन यूनिट वगैरह देख लें। तो अब बात करते हैं अगले टॉपिक की, ठीक है, ये आप खुद देख लेंगे, ये तो न्यूमेरिकल ये वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी हमारे पास। अब बात करते हैं स्पीड मेजरमेंट, ठीक है। स्पीड मेजरमेंट की बात करूं तो speed of central processing unit is measured by hertz, ठीक है। ऐसा unit of speed in computer CPU, उसकी जो होती है ऐसा यूनिट क्या होंगे हमारे पास, हर्ट्ज। उसकी स्पीड को हर्ट्ज में मेजर करते हैं, which represent in the CPU cycle, जो रिप्रेजेंट होता है सीपीयू साइकिल के अंदर। The the speed of CPU is known as computer speed, ठीक है। जो सीपीयू की स्पीड होगी उसी के हिसाब से कंप्यूटर भी चलता है, तो इस वजह से इसे कंप्यूटर स्पीड भी कहते हो, ठीक है। अब बात करते हैं सीपीयू स्पीड मेजर, ठीक है। एक हर्ट्ज, ठीक है, किसके बराबर होगा, एक हर्ट्ज, ठीक है, बराबर होता है one cycle per second, one mega hertz, one million cycle per second और थाउजेंड हर्ट्ज के बराबर होगा। वन गीगा हर्ट्ज जो होगा ये बिलियन साइकिल पर सेकंड होगा या फिर थाउजेंड मेगा हर्ट्ज के बराबर होगा। पीछे वाले की तरह ही है, सबसे छोटा हर्ट्ज और सबसे बड़ा गीगा हर्ट्ज आएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम कंप्यूटर क्लासिफिकेशन के ऊपर, ठीक है। Computer can be generally classified by the size and power as follows, though there is a considerable overlap. हमारे पास कंप्यूटर क्लासिफिकेशन में सबसे पहले आता है पर्सनल कंप्यूटर, ठीक है। पर्सनल कंप्यूटर क्या होता है, ठीक है, ये भी बचपन की बुक्स वगैरह देखें आप, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। पर्सनल कंप्यूटर एक small size single user computer होता है, जिसे एक इंसान यूज़ कर पाए, ज़्यादा नहीं यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। ये माइक्रो प्रोसेसर के ऊपर बेस्ड होता है। In addition to the micro processor personal computer the keyboard, इसके साथ में आपको कीबोर्ड मिलेगा, ठीक है, डाटा एंटर करने के लिए, monitoring for display, displaying information, monitor मिलेगा, मतलब डिस्प्ले करने के लिए इन्फॉर्मेशन को, और स्टोरेज डिवाइसेस मिलेंगी सेव करने के लिए डाटा, ठीक है। अब उसके बाद आपके पास आता है वर्क स्टेशन कंप्यूटर, ठीक है। वर्क स्टेशन में क्या आएगा, वर्क स्टेशन एक पावरफुल सिंगल यूज़र, ये भी पावरफुल है मगर है भी सिंगल यूज़र है, ठीक है, कंप्यूटर होता है। और work station is like a personal computer, ये भी पर्सनल कंप्यूटर की तरह, पर्सनल कंप्यूटर मीन जो सिंगल इंसान यूज़ करे, ठीक है।
तो ये उसकी तरह है मगर है पावरफुल है, ठीक है। किससे पावर होगा? पावरफुल होगा पर्सनल कंप्यूटर से। इसका प्रोसेसर जो है माइक्रो प्रोसेसर पावरफुल होगा, ये हाईली क्वालिटी मॉनिटर होते हैं इसके अंदर जो डाटा डिस्प्ले करते हैं। अब आता है मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर में अगर बात करूँ तो मल्टी यूज़र कंप्यूटर होते हैं, ठीक है, supporting ten to hundred of user simultaneously, मतलब एक कंप्यूटर के साथ बहुत सारे कंप्यूटर जुड़े होंगे और सारे काम करेंगे और सारा काम एक ही कंप्यूटर के अंदर स्टोर होगा, इसे मिनी कंप्यूटर कहते हैं, ठीक है। आपने बड़े बड़े ऑफिस वगैरह में या छोटे ऑफिस वगैरह में देखा होगा। फिर आता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, ठीक है। मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है powerful multi user computer capable of supporting many hundred और थाउजेंड। देखो ऊपर वाले की बात करूँ तो टेन टू हंड्रेड, ये हंड्रेड से थाउजेंड तक जा रहा है, ठीक है, मतलब ये उससे बड़ा होगा, ठीक है, तो पावरफुल भी होगा मेन फ्रेम कंप्यूटर। फिर आया सुपर कंप्यूटर जो आज की जनरेशन में हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। सुपर कंप्यूटर जो है ये एक एक्सट्रीम फास्ट कंप्यूटर है that can perform hundred of millions of instruction per second. आप तो मतलब ये मिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शन एक सेकंड में दे सकता है। सुपर नाम ही पड़ा तो इसका मतलब सुपर पावर वाला कंप्यूटर रहेगा। इंडिया ने भी अपना सुपर कंप्यूटर बनाया है, पुणे में उससे स्टोर है। तो ये आपके लिए क्वेश्चन है कि आप उसका नाम देख लें, उसका नाम क्या है, ठीक है, वो इंडियन के नाम पर है, ठीक है। तो आप उसको कमेंट करें नीचे उसका आंसर, ठीक है। अब बात करता हूँ लैपटॉप एंड स्मार्टफोन कंप्यूटर क्या रहते हैं, ठीक है। लैपटॉप तो आपको पता है कि हर एक आदमी यूज़ करता है, ये भी पर्सनल कंप्यूटर के तौर पे यूज़ करते हैं। Laptop is a battery और AC powered personal computer that can be easily carried, जिसे हम एक जगह से दूसरी जगह पे आराम से लेकर जा सकें, ठीक है। तो मैनी लैपटॉप आर डिज़ाइंड, बहुत सारे लैपटॉप जो हैं हमने वो डिज़ाइन किए हुए हैं फंक्शन करने के लिए डेस्कटॉप कंप्यूटर के, मतलब ये एक डेस्कटॉप कंप्यूटर की तरह फंक्शन करते हैं। Which mean, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है, they can generally run the same software, ये वही सॉफ्टवेयर रन करेंगे जो डेस्कटॉप कंप्यूटर वगैरह करते होंगे, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। अब स्मार्टफोन कंप्यूटर की बात ही होगी, ठीक है। उससे पहले हमारे पास नोटबुक, नेटबुक आ गया, ठीक है। नेटबुक क्या होती है? Netbook is a type of laptop, ये भी नेटबुक जो है लैपटॉप की तरह ही होती है, that is design to even more portable, जो उससे भी ज़्यादा पोर्टेबल होगी, ठीक है। नेटबुक आर ऑफ्टन चीपर, ये बहुत ज़्यादा सस्ती है, लैपटॉप डेस्कटॉप का वर्क करती है, ठीक है। तो ये तो नोटबुक होगी जो स्टूडेंट वगैरह ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। स्टूडेंट वगैरह इसका अपनी नोट्स वगैरह बनाने के लिए, डाटा स्टोर करने के लिए बात करते हैं। इसमें सिर्फ इनपुट होता है, आउटपुट नहीं होता, ठीक है। अब बात करते हैं मोबाइल डिवाइसेस की, ठीक है। याद रहेगा नेटबुक में, नेटबुक में सिर्फ हमारे पास क्या रहेगा, नेटबुक में सिर्फ डाटा इनपुट जाएगा, आउटपुट नहीं होगा। ये फ़र्क होता है एक लैपटॉप में और एक नेटबुक में, बाकी फंक्शन दोनों सेम ही करती हैं, ये सस्ती होती है थोड़ी। अब बात करते हैं मोबाइल डिवाइसेस की। मोबाइल डिवाइसेस तो हर एक आदमी यूज़ करता है। मोबाइल डिवाइस एक basically hand single handed computer है, ठीक है, एक हाथ से चलाने वाला, ठीक है। तो it is design to extremely portable, ये बहुत ज़्यादा पोर्टेबल डिज़ाइन किया गया है, ठीक है। अब बात करें Often fitting the प्ला, प्ला, पाम, मतलब इतना छोटा बनाया गया कि हम अपनी एक हथेली में से हैंडल कर सकते हैं। Some mobile devices are more powerful and they allow you to many, मतलब कुछ मोबाइल फ़ोन जो हैं हमने इस तरह से डिज़ाइन किए हैं, बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करते हैं, सेम थिंग करते हैं, ठीक है। मतलब वही काम आपको कुछ मोबाइल फ़ोन जो है, स्मार्टफोन जो है, एंड्रॉयड वगैरह, ये एक डेस्कटॉप एक लैपटॉप जितने फंक्शन परफॉर्म कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। तो हम्म, हमारे पास और क्या क्या चीज़ें, this include tablet भी इसी में आते हैं, ई रीडर भी आता है और स्मार्टफोन भी आते हैं, ठीक है। ये भी अच्छे से देख लें। अब टैबलेट क्या होता है, ठीक है। टैबलेट तो आप सब यूज़ करते हो, ठीक है, है तो एक फ़ोन ही है मगर थोड़ा साइज़ में उससे बड़ा रहता है, उसे टैबलेट कहते हैं, ठीक है, लाइक अ लैपटॉप, ठीक है। लैपटॉप होगा, बस यही होता है कि कीबोर्ड नहीं होता साथ में, वो कीबोर्ड भी कनेक्ट कर सकते हो आप ओटीजी का इस्तेमाल करके। Tablet computer are design to a portable, however, however they provide a very different computing experience. ये अलग तरह का एक्सपीरियंस देता है भाई, फ़ोन से थोड़ा बहुत चेंज तो होगा ही, ठीक है। बट इसका की मतलब है तो लैपटॉप की तरह, मैंने कहा ना भाई इसका कीबोर्ड नहीं होगा, टच पैड होगा, मतलब कि आप फिंगर से यूज़ करोगे। तो ये यूज़ किया, इसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। ये सारा ये भी वही पूरा काम करता है लैपटॉप की तरह और डेस्कटॉप की तरह काम कर सकता है। स्मार्टफोन ये तो सारे यूज़ करते हैं, इनके बारे में सबको पता ही है। एक पावरफुल डिवाइस जिसमें हम गेम प्ले कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, ब्राउज कर सकते हैं, यहाँ तक कि लैपटॉप और कंप्यूटर के काम भी कर सकते हैं। और आजकल के स्मार्टफोन जो आए हैं वो ज़्यादा, इतने ज़्यादा एक्सेसिबल हैं और इतने ज़्यादा फास्ट हैं जो बहुत सारे काम परफॉर्म करते हैं जो लैपटॉप और डेस्कटॉप भी करते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे, डाटा इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज की बात करता हूँ। अब हम पढ़ने जा रहे हैं डाटा। डाटा तो है फैक्ट एंड फिगर के हिसाब से which relay something specific but which are not organise, मतलब जो स्पेसिफिक हो ऑर्गेनाइज ना हो in any way which provide no further information, ये हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता regarding pattern, context etcetera. So data mean unstructured fact and figure that have the least impact on typical manager, मतलब इसका कोई भी इफेक्ट वगैरह टिपिकल मैनेजर के ऊपर ना पड़े, ठीक है। डाटा तो ऐसे भी याद रख सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं इन्फॉर्मेशन, ठीक है, ये इस तरह से समझ नहीं आएगा, मैं इसको थोड़ा सा ईजिली जाके समझाता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे the content of human mind can be classified into four categories, ठीक है। यहीं पे आपको सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं डाटा। डाटा सिंपली और कुछ नहीं है, एक फिगर है, ठीक है, सिंबल है, ठीक है, याद रखें डाटा क्या आपके पास एक सिंबल है जो यूज़ करते हो। अब बात आता है भाई इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन मीन कि कौन सी चीज़ प्रोवाइड की जा रही है, कहाँ, कैसे, कब और क्यों, ठीक है। मतलब data data proceed to be useful, provide answer to who, what, where and when, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आप आपके जब पूरे सिंप्लीफाई हो रहे हो तो आपका मतलब कि आपको एक कंप्यूटर पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन दे रहा है। अब बात करते हैं नॉलेज की। नॉलेज एप्लीकेशन जो है of data information answer how question, ठीक है। मीन कि आपको कंप्यूटर के ऊपर कुछ एप्लीकेशंस वगैरह इंस्टॉल करनी पड़ेंगी जो आपके क्वेश्चंस का आंसर दे सकेंगी, और कैसे देंगी वो उसी पे प्रोवाइड मतलब डिपेंड करता है। विजडम की बात करें, इवैल्यूएटेड अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, इतना ही याद रखें। तो हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा प्रोसेसिंग डाटा, प्रोड्यूस इन्फॉर्मेशन को and process information knowledge and so on. इसी तरह से काम चलेगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट, अगली बात करते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स है कंप्यूटर की, ठीक है। सबसे पहले कंप्यूटर हमें स्पीड देता है भाई, एक्यूरेसी देता है, डेलिगेंस देता है, स्टोरेज कैपेबिलिटी आती है, वर्सेटिलिटी है, ठीक है। उसके बाद और some of the key characteristics of the computer सारे। देखो स्पीड की बात डीपली जाके करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर हमें क्या करता है, स्पीड तो देता ही है। क्यों स्पीड देता है और कैसे देता है आपको पता है, क्योंकि कंप्यूटर बहुत सारी बड़ी बड़ी कैलकुलेशन को कुछ सेकंड में सॉल्व करके देता है, और स्पीड तो है ही है इसकी, ठीक है। कैलकुलेशन में हमें काम करता है और भी बहुत सारे कामों में स्पीड से काम करता है जो एक इंसान जो है बहुत टाइम लगा के कर सकता है। एक्यूरेसी, अब देखो अगर इंसान करेगा तो एक्यूरेसी के चांसेस कम होते, कंप्यूटर के कैलकुलेशन के एक्यूरेसी के चांसेस क्या होंगे, ज़्यादा होंगे कि अगर हमने एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन दी है, ठीक है, डाटा एक्यूरेट दिया तो कैलकुलेशन भी क्या रहेगी, एक्यूरेट रहेगी, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी अगली करेक्टरिस्टिक्स की, वो है डेलिगेंस एंड स्टोरेज कैपेसिटी या capability. Diligence when used for the longer period of time, मतलब अगर आप इसको लंबे समय तक के लिए इस्तेमाल कर सकते हो तो computer does not get tired और फैटिग, मतलब कि इंसान काम कर रहा है तो लंबे समय तक के लिए काम तो नहीं कर सकता, आधा घंटा घंटा ज़्यादा हार्ड वर्क करेगा तो आधा घंटा घंटा दो घंटे या आठ घंटे। अगर कंप्यूटर को आप लंबे समय तक के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, ये थकता नहीं है, ठीक है, ये फैंट नहीं होगा, ये बड़े लंबे समय तक के काम कर सकता है, डाटा स्टोर कर सकता है और कैलकुलेशन के चांसेस भी कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन कर सकता है, चांसेस भी ज़्यादा होंगे, स्पीड भी ज़्यादा रहेगी। अब स्टोरेज कैपेबिलिटी की बात करें तो आपको पता है कि कंप्यूटर बहुत बड़े बड़े डाटा को स्टोर कर सकता है अपने अंदर, ठीक है। अब बात करते हैं कंप्यूटर के वर्सेटाइल या वर्सेटिली वर्स क्या वर्सेटिल वर्सेटिलिटी, ठीक है। कंप्यूटर एक वर्सेटाइल नेचर का होता है, ये परफॉर्म करता है डिफरेंट टाइप ऑफ टास्क, अलग अलग टास्क ईजी वे से कर सकता है। At one moment we can use the computer to prepare letter document, मतलब हम एक तरह देखा जाए कंप्यूटर को हम क्या कर सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं कोडिंग के लिए, लेटर प्रिपेयर करने के लिए और भी बहुत सारे कामों में कर सकते हैं। इस वजह से मैं इसे वर्सेटाइल नेचर कह सकता हूँ, ठीक है। आप computer can not do any work without instruction, ये तो पता ही है आपको। कंप्यूटर काम तभी करेगा जब आप उसे इंस्ट्रक्शन दोगे, बिना इंस्ट्रक्शन के वो कभी काम नहीं करेगा, ठीक है। And it execute instruction as specified by the user and does not take its own decision. कभी भी अपना फैसला खुद नहीं करेगा, वो डिपेंड करेगा इंस्ट्रक्शन देने वाले पे, उसी के ऊपर काम करेगा। कंप्यूटर के अंदर वायरसेस आते हैं। वायरस होता क्या है? वायरस एक स्मॉल पीस ऑफ सॉफ्टवेयर है, software that piggy back on real program, जो आपके प्रोग्राम वगैरह के अंदर इंटर करके पिगी बैक का काम करेगा, उसको डैमेज करने की कोशिश करेगा। For example a virus is might attach itself to a program, खुद ब खुद ये अटैच होता है आपकी स्प्रेडशीट के प्रोग्राम के साथ, तो आप वायरस आया तो आपके जो कंप्यूटर के फंक्शन है वो थोड़े स्लो हो जाएंगे, ठीक है। वायरस उसे रून कर सकता है लंबे समय तक के लिए, तो आपको एंटीवायरस का इस्तेमाल करना पड़ सकता है। अब ईमेल वायरसेस क्या होते हैं, ठीक है। ईमेल वायरस होता है an email virus travel as an attachment to email message, ठीक है। ये अगर मैं एक मैसेज कर रहा हूँ आपको तो मेरे ईमेल मैसेज के साथ अगर आपके सेट में वायरस आ रहा है, ठीक है, तो वो ईमेल मैसेज हुआ, ठीक है, तो ईमेल वायरस हो गया, ठीक है। अब आगे आता है ट्रोजन हॉर्सेस क्या रहेगा। ट्रोजन हॉर्सेस क्या है? A Trojan horse is a simply a computer program, एक कंप्यूटर का प्रोग्राम है। The program claim to do ना do one things, it may claim to be a game, ठीक है, ये क्लेम करता है गेम्स वगैरह को, but instead does damage when you run it and it may erase your hard disk. मतलब अगर आप इसको इस्तेमाल करोगे तो गेम खेलते गेम खेलते वक्त तो क्या होगा, ये उसको डैमेज कर सकता है आपकी हार्ड डिस्क वगैरह को। Trojan horses have no way to replicate automatically, ये खुद ब खुद रेप्लिकेट नहीं होता। अब बात करते हैं वॉर्म्स की। वॉर्म्स क्या होता है? Worm is a small piece of software, ये छोटा सा पीस है सॉफ्टवेयर का, that uses computer network and security holes and replicate itself. अब देखो ऊपर वाला जो पढ़ा अभी आपने, ये ट्रोजन हार्सेस, वो खुद रेप्लिकेट नहीं होता, मगर वॉर्म जो है ये खुद रेप्लिकेट होने वाला सॉफ्टवेयर है, ये उससे अच्छा रहेगा। And copy of the worm scan the network for another machine that has specified security hole, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर कुछ सिक्योरिटी होल वगैरह पाए जाते हैं जो इसको मतलब सिक्योर करके रखते हैं। And copy itself to a new machine using the security hole and then start replicating from there as well, तो खुद ब खुद रेप्लिकेट करना शुरू करेगा अगर डैमेज हो गया, कुछ भी करप्ट हुआ तो। अब बात करते हैं what are some, some tips to avoid viruses and lesser their impact, क्या टिप्स वगैरह हैं, ठीक है, वायरसेस के ये तो पता कि एंटीवायरस सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करें और लगातार स्कैन करते रहें अपने कंप्यूटर लैपटॉप वगैरह को, ठीक है। उसके बाद और भी बहुत सारे स्कैनर वायरसेस वगैरह मिलते हैं, एक्सेस करते रहें, मतलब कम आ, मतलब सही जो वेबसाइट्स रहती हैं उन पे जाएं, दूसरी वेबसाइट वगैरह जो वायरसेस वगैरह लगता हो कि वायरसेस वगैरह होंगे, ठीक है, जो ज़्यादा बड़ी साइट ना हो, छोटी मोटी साइट्स हों, उन पर मत जाने की कोशिश करें क्योंकि उन पर वायरस बहुत ज़्यादा पड़ा रहता है, ठीक है। Thanks for watching this video, please keep supporting, like, share and subscribe, subscribe please, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि मैं और ज़्यादा वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ। तो मैंने आपको फर्स्ट टाइम कहा था कि मैं आपके लिए कुछ सिंपल सा प्रोसीजर बताता हूँ प्रिपरेशन के लिए। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले थर्टी मार्क्स का कंप्यूटर तैयार कर लें। अब थर्टी मार्क्स का आपका अकाउंट तैयार हो जाएगा, ठीक है। और जम्मू कश्मीर तो थोड़ा बहुत सबको आता ही है, ये कितने हो गए नाइन्टी, और दस मार्क्स का बायो और दस मार्क्स का क्या कर लेंगे इकोनॉमिक्स, ये आपके एक सौ दस बन जाएंगे, ठीक है, एक सौ दस मार्क्स। बाकी बचा मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में घुसोगे तो सारा ख़राब ही हो जाएगा, ठीक है, इसलिए यही ज़्यादा प्रिपेयर करें। अगर फिर टाइम मिल रहा है तो मैथमेटिक्स पे ध्यान दें। Thanks for watching this video.